नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा, आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो आज हम बनाने जा रहे हैं Suran ki sabji या Jimmikand ki sabji. आप देख सकते हैं कि ये सब्ज़ी कितनी बढ़िया लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है और इसको बनाना बहुत ही आसान है और इस सीज़न में ये बहुत ही ज़्यादा बनाई जाती है। तो क्यों ना इसको आप भी ट्राई करें आज ही। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम सूरन लिया है, यानी जिमीकंद लिया है, इसको ओल भी बोलते हैं। तो यहाँ मैंने इसको धो लिया था। अब मैं इसके यहाँ से देखिए इसको, इसके छिलके को छील लेती हूँ और इस साइड से भी मैं काट लेती हूँ और इसके अब मैं पीसेस कर लूँगी। यहाँ पे इस तरीके से क्यूब्स में इसके पीसेस में कर लेती हूँ। ये देखिए इसी तरीके से मैं सारे पीसेस कर लूँगी क्यूब्स में। तो यहाँ पे आप छोटे भी रख सकते हैं साइज़ या बड़े भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे साइज़ रखे हैं और मैंने इनको यहाँ पे काट के अच्छे से धो लिया है। करना क्या है, इनको अब हमें करना है फ्राई। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में गरम कर ली है कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैं तेल डाल रही हूँ और इसको हम करेंगे अच्छे से गरम। यहाँ मैंने सरसों का तेल डाला है, आप सरसों के तेल में ही इसको बनाइए। मैं रिकमेंड करूँगी इसको सरसों के तेल में ही बनाइए। सरसों के तेल में बनाने से बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आएगा। तो यहाँ जो अब मैं सारा जो जिमीकंद है वो मैं सारा डाल दूँगी इसके अंदर और इसको हाई फ्लेम पे मैं इसको फ्राई करूँगी अच्छे से। ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए इसमें अच्छा सा एक कलर आने तक मैं फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे इसको हम अच्छा सा एक कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये फ्राई हो गए हैं और गैस को मैं अब बंद कर दूँगी और इसको निकाल लेंगे अब एक प्लेट में। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है फ्राई होके। आप चाहें तो इसको बॉईल करके भी बना सकते हैं। आप कुकर में एक सीटी लगा लीजिए, ऐसे भी बना सकते हैं आप। फिर इसको फिर आप आगे का प्रोसीजर जैसे मैं करूँगी फिर वैसे आप कर सकते हैं। तो अब मैंने सारे जो है ये जिमीकंद यहाँ पे निकाल लिया है और इसको मैं रखती हूँ अभी साइड में। जिस कढ़ाई में मैंने अभी सूरन को फ्राई किया है अब मैं उसी में एक बड़ा चम्मच में और तेल डाल दूँगी सरसों का इसमें और तेल को कर लेंगे अच्छे से गर्म। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और यहाँ मैंने लिया था दो मीडियम साइज़ का प्याज जिसका मैंने प्योरे कर लिया है, मिक्सी में इसको पीस लिया मैंने और अब इसको हम यहाँ पे डाल देंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे। थोड़ी देर प्याज को भून लेंगे ताकि जिसका कच्चापन है वो निकल जाए। तो यहाँ देखिए मैं इसको भून ले रही हूँ अच्छे तरीके से मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए प्याज को मैंने थोड़ी देर भून लिया था और एक यहाँ पे बड़ा चम्मच मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये भी मैं यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको एक दो मिनट भून लूँगी ताकि इसका भी कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ देखिए ये मैंने तीनों चीज़ें अच्छे से भून ली हैं। करेंगे कुछ मसाले ऐड। तो ये आधा चम्मच यहाँ पे मैं कर रही हूँ हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच। एक चम्मच कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, तीखी बिल्कुल नहीं होती है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर, नमक यहाँ पे डाल रहे हैं। नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि इसमें हम बाद में खटाई का यूज़ करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और मसाले को अच्छे से भुनना है यहाँ पे जब तक मसाला जो है तेल ना छोड़ दे। तो इसको मैं अब ढक के पकाऊंगी लो फ्लेम पे जब तक मसाला जो है अच्छे से तेल ना छोड़ दे। तो आप देख सकते हैं, देखिए सारा तेल जो है वो ऊपर आ गया है और मसाला भी अच्छे से भुन के तैयार है। एक बार इसको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। अब जो हमने सूरन को फ्राई करके रखा है जिमीकंद को, वो मैं सारा इसमें डाल दूँगी और इसको कर लेंगे यहाँ पे एक बार अच्छे से मिक्स। तो इसको अब हमें मसाले में ही भुनना है जिमीकंद को अच्छे तरीके से। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे मैं इसको अच्छे से भुनूंगी छः से सात मिनट। तो आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से ये भुन चुका है इसमें जिमीकंद। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आम का अचार। तो तीन पीस में यहाँ पे आम का अचार डाल रही हूँ। अगर आपके पास आम का अचार नहीं है तो आप इसमें आमचूर भी डाल सकते हैं, नींबू का रस भी डाल सकते हैं और इमली का पल्प भी डाल सकते हैं। जो भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने आम का अचार डाला है। आम के अचार से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो जो भी ऑप्शन अवेलेबल है वो आप डाल सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो लगभग इसमें मैं आ, पौना ग्लास से करीब पानी डालूंगी और इसको कर लूँगी अच्छे से मिक्स। ट्रेडिशनली इसमें जो है आम का ही अचार डाला जाता है। तो अब मैं इसको लो फ्लेम पे देखिए मैंने पाँच मिनट पकाया और ये देखिए सब्जी बनके तैयार है। कितना बढ़िया कलर आ गया है। यहाँ इसको मैं सर्व कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आ चुका है इसका कलर। और आप इसको चावल के साथ, दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है सब्जी। एक बार आप इसको ज़रूर बना के ट्राई करें। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है, कितनी बढ़िया रंगत आई है इस। तो Jimmikand ki sabji हमारी बनके तैयार है। एक बार आप इसको ज़रूर करें ट्राई। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank.